Uh, next question. Question says a heat engine is involved, uh, with exchange of heat of 1915 joule minus 40, 125 joule and Q joule during the cycle, achieving an efficiency of 50%. Uh, हमें ये बताना है कि Q की वैल्यू क्या होगी। नाउ अगर आपने कार्नॉट साइकिल पढ़ी हुई है, uh, तो efficiency जब हम, uh, किसी भी साइकिल की निकालते हैं उसका बहुत आसान सवाल है। सो सिनेरियो ये है कि जब हम अपनी efficiency, uh, नीटा जब लिखते हैं, efficiency की जब हम बात करते हैं उसको हम लिखते हैं total work done divided by heat supplied. So efficiency अपने को दे रखी है 50%, जिसको हम हाफ लिख सकते हैं, that will be equal to ये वर्क डन है, work, alright, work done. Now work done में यहाँ पे हम चारों एनर्जी लिखेंगे और हीट सप्लाइड में हम सिर्फ उसकी पॉजिटिव वैल्यूज लिखते हैं, because that is the energy that we have supplied. Negative energy को हम एक्चुअली सप्लाई नहीं करते हैं, वो यूज नहीं होती है सिस्टम में। सो वर्क डन जो आएगा उसको आप लिखते हो, जो डेटा दे रखा है वो है 1951, uh, minus 40, uh, plus 125 plus Q, इस Q की वैल्यू हमें बतानी है। और हीट सप्लाइड में हम यहाँ पे लिखेंगे 1915 प्लस 125, बस इसको कैलकुलेट करके अपने Q की वैल्यू आ जाएगी। सो इसे जब हम वो करेंगे so this will be equal to, uh, ये आ गया आपका 1/2 इज इक्वल टू ये बनेगा आपका एक सौ पच्चीस, अस्सी, पचासी ऐड किया 2000 माइनस क्यू डिवाइडेड बाई ये आया 0, two four zero two, right. So which implies इसको ऊपर लेके आएंगे 2000, uh, minus Q is equal to, uh, इसको इधर लेके जाएंगे, 2 से ये डिवाइड होएगा, so 1020, uh, which implies Q is equal to 2000 minus 1020, which implies Q की वैल्यू आ गई आपकी 980 joule. So 980, uh, joule, which means option number 3, 980 joule would be the right answer for this particular problem.